आप देख रहे हैं News twenty four Madhya Pradesh Chhattisgarh और मैं हूं आपके साथ अनुष्का नामदेव। छियालीस नगरीय निकायों में किसकी सरकार? Madhya Pradesh के छियालीस नगरीय निकायों में आज होगी मतगणना। सुबह नौ बजे, जी हां, कुछ ही देर में मतगणना शुरू हो जाएगी। मतगणना के बाद घोषित किए जाएंगे परिणाम। कुल आठ सौ चौदह वार्डों के लिए चुने जाएंगे पार्षद। मतगणना को लेकर राज्य निर्वाचन ने पूरी तैयारी कर ली है। झाबुआ, शहडोल, डिंडोरी में मतगणना को लेकर पुख्ता इंतजाम, सुरक्षा को लेकर पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। पूरी तैयारी पूरी कर ली गई है। झाबुआ जिले की चार निकाय में मतगणना होने वाली है। शहडोल के तीन निकायों में मतगणना है, तो वहीं डिंडोरी के शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय में मतगणना होगी। ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ संवाददाता संजय विश्वकर्मा और वहीं दीपक ताम्रकर हमारे साथ जुड़ गए हैं। संजय, मेरा पहला सवाल आपसे, क्या कुछ तैयारियां पूरी कर ली गई हैं? वहां का क्या कुछ माहौल है, क्या कुछ हलचल महसूस हो रही है? सुरक्षा को क्या लेकर कितना पुख्ता इंतजाम किया गया है, क्या कड़ी सिक्योरिटी है, पूरी अपडेट बताइए।
क्योंकि आज तीस सितंबर है और तीस सितंबर को बड़ी बेसब्री से पाली नगर के लोगों का इंतजार था। जिस तरीके से मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ भीड़ लगना चालू हो गई है, सभी पार्षदों के प्रस्ताव और जो समर्थक है यहाँ भीड़ लगाना चालू कर दी है। सुबह से यहाँ भीड़ लगी हुई है। पुलिस का डिप्लॉयमेंट भी बड़ी तेजी के साथ में लगभग सौ से डेढ़ सौ पुलिस का डिप्लॉयमेंट यहाँ रखा गया है। स्ट्रांग रूम के सामने भी काफी व्यवस्थाएं बनाई गई हैं। साढ़े आठ बजे मशीनें स्ट्रांग रूम से मतगणना स्थल पर पहुंचेंगी और नौ बजे से मतगणना चालू होगी। दो चरणों में मतगणना होगी और दो चरणों की मतगणना के बाद में लगभग दस बजे यह परिणाम सामने से आ जाएंगे कि किन लोगों को नगर के लोगों ने चुना। मैं आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसी सीट पर आकर के अपना यहाँ आम सभा की थी और पाली नगर पालिका चुनाव में काफी हाई प्रोफाइल चुनाव हो गया। पाली का वार्ड नंबर चौदह जहां से पूर्व विधायक के द्वारा यहाँ चुनाव लड़ा गया था, वहीं वार्ड नंबर तीन से एक किन्नर जो है यहाँ उन्होंने भी अपना किस्मत आजमाई हुई है। कुल मिलाकर सात से आठ ऐसे लोग थे जिन्होंने भाजपा से अदावत करके चुनाव मैदान में लड़े हुए थे। मतलब भाजपा के ऐसे बागी उम्मीदवार, उसके बी, उसके बीच मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का यहाँ आम सभा होना, अब ये देखना होगा कि यहाँ की जो सीट है किसके खाते में जाती है। कांग्रेस यहाँ अपना दबदबा बनाती है या भाजपा पुनः अपनी सरकार बनाती है। जी
बिल्कुल देखने वाली बात होगी किसका दबदबा जो होगा। सत्ता के सेमीफाइनल का आज आखिरी टेस्ट होने वाला है। तो वही हमारे साथ दीपक भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। दीपक, वहां का क्या कुछ माहौल?
जी अनुष्का जी, मैं बताना चाहूंगा कि इस वक्त हम डिंडोरी नगर मुख्यालय के शासकीय
डिंडोरी नगर मुख्यालय के शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय के बाहर है, जहां पर कुछ ही देरों में अब मतगणना का काम जो है शुरू होगा। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है। आप देख सकते हैं हमारे पीछे की पुलिस जो टीम लगाई गई हुई है और पूरी सुरक्षा के बीच जो प्रत्याशी हैं और जो कर्मी हैं वो अंदर जा रहे हैं। और इस चुनाव में सबसे खास माहौल ये देखने को आ रहा है कि बी जे पी और कांग्रेस के इस बार आम आदमी नगर में टक्कर दी है। बात अगर डिंडोरी शहर की की जाए तो पंद्रह वार्डों में बहत्तर प्रत्याशियों ने अपनी भाग आजमाया है, तो वहीं शहपुरा के पंद्रह वार्डों में बहत्तर प्रत्याशियों ने भाग आजमाया है। निर्दलीय प्रत्याशियों की अगर बात करें तो उन्होंने भी खासा प्रभाव छोड़ा है और डिंडोरी नगर में काफी माहौल देखा जा रहा है। हम आपको दिखा दें कि पुलिसकर्मी, सुरक्षाकर्मी के साथ साथ यहाँ पर पीछे जो पब्लिक है काफी उत्साहित है और बड़ी मात्रा में इकट्ठी हो चुकी है कि इस बार जो है कौन पार्षद जीत के आ रहा है और नगर में किसकी सरकार बनेगी। जी
बिल्कुल दीपक, तो किसकी सरकार बनेगी ये तो मतगणना जब तिजोरी खोलेगी तभी ये पता चलेगा। तो वहीं आपको बता दें कि मतगणना कुल सत्रह नगर पालिका और उनतीस नगर परिषद के लिए होगी।
देखिए, आम आदमी पार्टी।
इनमें छह नवगठित नगर परिषद भी शामिल है। सभी निकायों में कुल आठ सौ चौदह वार्ड हैं। वहीं संजय, हमारा मुझे आपसे सवाल, आपसे वहां लोगों से बातचीत करके बताइए कुछ तस्वीरें वहां से कि क्या कुछ वो महसूस कर रहे हैं, कितने उत्साहित हैं, क्योंकि कुछ ही देर में नौ बजे जो है मतगणना शुरू हो जाएगी।
बिल्कुल हम बात करने की कोशिश करेंगे। हमारे बीच में जी
आप लोगों से बातचीत करके बताइए।
बिल्कुल हमारे साथ में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने अपनी किस्मत भी आजमाई हुई। हमारे साथ में एक प्रत्याशी वार्ड नंबर तीन की आप प्रत्याशी थी, क्या मन में अभी लग रहा है नौ बजे से मतगणना चालू हो जाएगी, क्या परिणाम आएंगे?
सबको सबको तो जय हिंद, जय भारत।
जी
जो भी परिणाम परिणाम आएंगे अच्छा आएगा।
निश्चित रूप से प्रत्याशियों का कहना है कि जो भी परिणाम आएंगे अच्छे आएंगे। कुछ युवा भी मौजूद है यहाँ, काफी सुबह से यहाँ जो है ऐसे लोग खड़े हुए हैं जो अपने पार्षदों को जिताने के लिए खड़े हुए हैं। क्या परिणाम की घोषणा होगी, क्या मन में लेके आप यहाँ आए हुए हैं?
जो होगा निर्णय वो सामने ही होगा।
हाँ, तो देखिए मैं बता दूं कि बड़ी उत्सुकता लोगों के बीच बनी हुई है और लगातार प्रशासनिक व्यवस्था बड़ी चुस्त रखी गई है। किसी भी तरीके की अनहोनी से निपटने के लिए यहाँ पुलिस की काफी अच्छी व्यवस्था रखी गई है। पुलिस के जवान मौजूद हैं, कई ऐसे लोग मौजूद हैं वार्ड के जिनके माध्यम से पार्षदों ने अपनी किस्मत को आजमाया है। कुछ ऐसे लोग मौजूद, हम बात करेंगे तो क्या मतलब लेकर के आप यहाँ पहुंचे हुए हैं?
देखिए, ये चुनावी रणनीति बना करके चुनाव लड़ी गई थी। अब ये आज मतगणना मतगणना है, सुबह से यहाँ भीड़ भाड़ जमी हुई है। सभी जो राजनीतिक दल के प्रत्याशी हैं उनकी धड़कनें तेज है। कहीं ना कहीं सब आज यहाँ।
तो बिल्कुल अनुष्का, आप पूरे जितने भी यहाँ इकहत्तर प्रत्याशियों ने अपनी किस्मत आजमाई थी। पंद्रह वार्ड है पाली नगर पालिका में और चौबीस मतदान केंद्रों के माध्यम से यहाँ मतदान हुआ था, जिसमें तीन संवेदनशील मतदान केंद्र थे और तीन अधिक संवेदनशील मतदान केंद्र थे। कुल मिलाकर के पंद्रह वार्डों के लिए चौबीस मतदान केंद्रों के माध्यम से इकहत्तर लोगों ने अपनी किस्मत को आजमाया था। एक घंटे के बाद में कंफर्म हो जाएगा कि पाली में किसकी सरकार बनती है। जी।
बिल्कुल संजय, तो कुछ ही देर में जो है मतगणना शुरू होने वाली है। नौ बजे, महज नौ बजे सटीक मतगणना शुरू हो जाएगी और किसकी सरकार होगी ये तो देखने वाली बात है जब तिजोरी जो है वो खुलेगी। बहुत बहुत शुक्रिया दीपक तामरकर डिंडोरी से हमारे साथ जुड़े थे संवाददाता, वहीं संजय विश्वकर्मा हमें तमाम तस्वीरें दिखाने के लिए और लोगों से बातचीत करवाने के लिए।